Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, NMC ने यह क्लियर कर दिया है कि इंडिया में सभी Government और private medical college first दिसंबर 2020 से रीओपन होंगे। 25 नवंबर को NMC ने एक नोटिस दिया है जिसमें Medical college की रीओपनिंग के बारे में बताया है और यह भी बताया है कि अभी जो 2020 के लिए Counselling हो रही है उनकी क्लासें कब ओपन होंगी। साथ ही साथ सभी मेडिकल स्टूडेंट के लिए एग्जाम Schedule भी डाल दिया है, चाहे वो कोई भी ईयर में हो, इवन 2020 में भी एडमिशन लेने वाले स्टूडेंट का University exam Schedule अनाउंस कर दिया है। तो इस Video में मैं इन सब के बारे में बताऊंगा, तो ये Video हर एक स्टूडेंट के लिए यूजफुल रहने वाला है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि मेरे द्वारा जो भी जानकारी दी जाती है वो बिल्कुल ऑथेंटिक होती है। पिछले 9 साल से मैं इस प्रोफेशन से जुड़ा हुआ हूं और इस चैनल पर आपको यूजी, पीजी सभी के बारे में ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। अब बात करें NMC के नोटिस के बारे में, तो जो ये आप नोटिस देख रहे हैं ये आपको N M C dot O R G dot in पर मिल जाएगा। इसमें लिखा है कि इंडिया के सभी Government और private medical college first दिसंबर 2020 से रीओपन होंगे। ये उन एमबीबीएस स्टूडेंट के लिए होगा जो ऑलरेडी एमबीबीएस कोर्स कर रहे हैं और सभी स्टेट को एसओपी और गाइडलाइन फॉलो करनी होगी जो समय-समय पर सेंट्रल और स्टेट Government द्वारा जारी की गई हैं। इसमें आगे लिखा है कि जो न्यू एकेडमिक सेशन है 2020, यानी कि जिसकी अभी Counselling हो रही है वो डिले हो चुका है, वो फर्स्ट फरवरी 21 से स्टार्ट होगा, यानी कि जिनका अभी एडमिशन हो रहा है उनकी क्लासें फर्स्ट फरवरी 21 से स्टार्ट होंगी। अब इसमें सभी बैच का एग्जामिनेशन टाइम दिया गया है, यानी कि इस मंथ में University exam होकर उनको नेक्स्ट ईयर में एडमिशन दिया जाएगा। तो सबसे पहले हम बात करें 21 बैच की, यानी कि जिन स्टूडेंट का 2020 में एडमिशन इस साल नहीं हो पाया है और वो NEET 21 की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनकी Counselling 21 में होगी। उनका University exam 22 सितंबर मंथ में होकर उनको एमबीबीएस के सेकंड ईयर में एडमिशन दिया जाएगा। बात करें 2020 बैच के स्टूडेंट, यानी कि जिनका इस साल Counselling चल रहा है और इसी साल एडमिशन होगा, उनकी फर्स्ट ईयर की University exam 22 जनवरी में होगी और फिर उनको एमबीबीएस सेकंड ईयर में एडमिशन दिया जाएगा। 2019 बैच के स्टूडेंट, यानी कि जिनका एडमिशन 2019 में हुआ था, उनका University exam फरवरी 21 में होगा, फिर उनको एमबीबीएस के सेकंड ईयर में एडमिशन दिया जाएगा। जनवरी 22 में उनका सेकंड ईयर का एग्जाम होगा। इसी प्रकार से आ, हम आगे बात करें 2018 बैच की तो उनका सेकंड ईयर का एग्जाम अप्रैल 21 में होगा। 2017 के थर्ड ईयर में जो स्टूडेंट हैं प्रोफेशनल फर्स्ट में, उनका एग्जाम अप्रैल 21 में होगा। और 2016 के जो प्रोफेशनल सेकंड ईयर में हैं उनका एग्जाम होगा वो होगा अप्रैल 2021 में ही होगा उनका। इस प्रकार से इस Schedule में 2025 तक का Schedule 2023 बैच तक दिया गया है, तो आप इसको साइट से डाउनलोड करके इस Schedule को देख सकते हैं। तो ये एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी जो सभी मेडिकल एस्पिरेंट और सभी मेडिकल स्टूडेंट के लिए जो एमबीबीएस कर रहे हैं उन्हीं के लिए बड़ी यूजफुल है। ये एमबीबीएस कोर्स में एडमिशन लेंगे जो स्टूडेंट 20, 21, 22, 23, उनके लिए भी ये यूजफुल है। वीडियो के अंत में सारांश बता देता हूं कि इंडिया के सभी Medical college, चाहे वो Government हो या Private हो, फर्स्ट दिसंबर 2020 से स्टार्ट हो जाएंगे। और 2020 में एडमिशन लेने वाले कैंडिडेट का एकेडमिक ईयर फर्स्ट फरवरी 21 से स्टार्ट होगा। तो ये बाकी इसके बारे में और कोई इन्फॉर्मेशन मिलेगी तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।